राधे राधे, मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं Capital TV के विशेष कार्यक्रम कालचक्र में, जहां आप सभी दर्शक मुझसे जुड़ते हैं और जानते हैं अपने आने वाले दिन में घटने वाली घटनाओं के विषय में, किसके सितारे क्या कहते हैं, किसका दिन कैसा बीतेगा, ये सब कुछ आप जानते हैं। और साथ ही अगर कोई विशेष किसी तीर्थ का उल्लेख होता है उस तिथि में या किसी त्योहार का या फिर किसी सनातन धर्म से जुड़े हुए महापुरुष का, तो वो भी आपको जानने को मिलता है। तो आइए आरंभ करते हैं। 12 जून सन 2023 आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की नौमी तिथि, दिन सोमवार। नौमी तिथि एक बजकर सात मिनट मध्याह्न काल तक रहेगी और उस उत्तराभाद्रपद नक्षत्र जो कि आज के दिन रहने वाला है चार बजकर उनतालीस मिनट सायंकाल तक रहेगा। बात कर लूं राहु काल की तो सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक राहु काल रहने वाला है और साथ ही गुलिक काल दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक। अब बात कर लें अगर अभिजीत मुहूर्त की तो आज का अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट से बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त के लिए मैं बार बार कहता हूं, अभिजीत मुहूर्त भगवान नारायण को बहुत प्रिय है और सोमवार का दिन है, नर और नारायण दोनों का योग होगा अति लाभकारी। अब जानते हैं आज खास क्या है, तो आज है जयद योग, जो निश्चित तौर पर आपके लिए लाभकारी होगा। अब आगे बढ़ते हैं, जानते हैं हमारे आज के राशिफल को, किसके सितारे किसके पक्ष में कितने रहने वाले हैं। तो हमारे जो मेष राशि के जातक हैं, आज के दिन उनके लिए सम्मानजनक स्थितियां जीवन में बनने वाली हैं। जहां भी काम करते हैं वहां आज के दिन आपके नाम की तूती बोलने वाली है। परिवार में भी सुख की स्थिति बनी रहेगी। बस इन सब के लिए आपकी राशि के जातकों को धन अधिक खर्च करना होगा। सब कुछ मिलेगा, बस पैसा थोड़ा सा आपसे रूठा रहने वाला है। चलते हैं अगली राशि वृषभ की ओर। वृषभ राशि के जातकों को आज के दिन अपने सम्मान के साथ समझौता करना पड़ सकता है, पर प्रयास करिए कि अपने रोजगार में भी थोड़े से जो है सख्त कदम आप उठाएं, कोई ढीले जो है काम ना करें जिससे आपके सम्मान और आपके रोजगार एक साथ दोनों प्रभावित हो जाए। साथ ही शारीरिक स्थितियां भी चिंता का विषय बन सकती हैं, पर परिवार के साथ आज के दिन आपका मामला बेहतर रहने वाला है और ऑफिस में जाएंगे तो लोग आपके खिलाफ नहीं होंगे, पर आपके खुद के निर्णय आप पर भारी पड़ सकते हैं, तो लोगों का सहयोग लीजिए और इस समस्या से बाहर निकलिए। अगली राशि हमारी जो है मिथुन राशि, उनके विषय में चर्चा कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों को आज के दिन अच्छे लोगों से दूर जाने का कष्ट मन में टीस बनकर बैठा रहेगा। साथ ही दरिद्रता भी एक चीज है जो आपको परेशान कर सकती है। आज के दिन आर्थिक स्थितियां थोड़ी सी आपके विपरीत रह सकती हैं, पर कार्य क्षेत्र में आपके काम रुकने वाले नहीं हैं। आप जितना अधिक प्रयास करते जाएंगे उतने ही अधिक आपके काम बनते जाएंगे। आपको प्रयास करने से कभी भी पीछे आज के दिन नहीं हटना चाहिए। कार्य सफलता के योग हैं आपके लिए। अगली राशि हमारी जो है कर्क, उसके विषय में चर्चा कर लेते हैं।
कर्क राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन आर्थिक तौर पर अपने जीवन में थोड़ा सा परेशानियों का सामना कर सकते हैं, साथ ही शारीरिक समस्याएं भी आपको परेशान करेंगी। मित्रों से अपने सावधान रहिए, क्योंकि आपके मित्र आज के दिन आपके बनते हुए काम बिगाड़ सकते हैं। साथ ही आय में थोड़ी सी कमी आने के योग हैं, तो ऑफिस में भी अपना व्यवहार अपने सीनियर्स के साथ थोड़ा अच्छा रखिए। इंक्रीमेंट अगर होने वाला है तो सावधान हो जाइए। अगली राशि हमारी जो है सिंह राशि, उसकी चर्चा कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों को आज के दिन समस्याओं का सामना करना होगा। समस्याएं जीवन साथी के साथ विवाद की बन सकती हैं और साथ ही अगर कोई यात्रा कर रहे हैं तो उस यात्रा में समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं, किसी दुर्घटना का स्वरूप ले सकती हैं वो समस्याएं। तो थोड़ा सा सावधानी अतिरिक्त बरतें आपकी राशि के जातक। अब बढ़ चलते हैं अगली राशि हमारी कन्या की ओर। कन्या राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन आपकी राशि के जातकों को सुख की अनुभूति होगी अपने जीवन में। परिवार के साथ बहुत अच्छा समय आप बिताने वाले हैं। अगर कहीं परिवार के साथ छुट्टियों पर जाने का प्लान बनाया है तो आज के दिन जरूर जाइए, फैसला आपके हित में होगा और आपके लिए आनंद का काम करेगा। शत्रु आपके आज के दिन आपसे पराजित होने वाले हैं। प्रतियोगिता अगर कोई है तो जाइए, आप पदार्पण करिए निश्चिंत होकर के, क्योंकि आपका परिश्रम आपको आज के दिन पीछे नहीं हटने देगा और आप सफलता जरूर पाएंगे। अगली राशि हमारी जो है तुला, उनके विषय में चर्चा कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों को आज के दिन अपनी समस्याओं से पीछा छुड़ाने में आसानी होगी। शारीरिक तौर पर जो समस्याएं हैं मुख्य रूप से उनसे आज के दिन आप बच सकते हैं, पर आपकी संतान आज के दिन पीड़ित रहेगी और संतान जब पीड़ित रहेगी तो निश्चित तौर पर बौद्धिक तौर पर आपकी राशि के जातक आज के दिन सही निर्णय नहीं ले पाएंगे, जिसकी वजह से आपके साथ दूसरी समस्याएं भी जुड़ सकती हैं। अगली राशि हमारी जो है वृश्चिक राशि, उसकी बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों को आज के दिन आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है और आर्थिक संकट के साथ ही जीवन साथी के साथ विवाद का भी सामना करना पड़ सकता है। विवाद इसी कारण से हो यह भी संभव है और आपके अपने और आपका अपना शरीर दोनों भी आपके पक्ष में नहीं रहते हुए दिखाई देते हैं। दिन आपके लिए ठीक नहीं है, जितनी सावधानी आप रख सकते हैं उतनी सावधानी रखिए। अगली राशि जो हमारी है धनु राशि, उनकी चर्चा कर लें। धनु राशि के जातकों के लिए सिर्फ एक समस्या है, उनका डर। और जैसे ही आपकी राशि के जातक इस डर से बाहर निकल जाएंगे, जो चाहते हैं वो जीवन में पा जाएंगे। क्योंकि आर्थिक तौर पर आपके जीवन में आज के दिन मुझे सफलता दिखाई देती है और साथ ही सफलता दिखती है आपके व्यवसाय में भी। व्यवसाय में सफलता पाने के लिए बौद्धिक स्थिति का अच्छा होना बहुत जरूरी है। तो जाइए अपने भय पर नियंत्रण पाने का प्रयास कीजिए और जीवन में सफलता पाइए। अगली राशि मकर के विषय में चर्चा कर लेते हैं।
मकर राशि के जातकों को आज के दिन अपने आर्थिक निर्णय बहुत सोच समझ कर लेने चाहिए और संभव हो तो किसी अपने से सलाह करके करने चाहिए। संतान के प्रति आज के दिन थोड़ा सा अपना जो है नजरिया बदलिए और उसकी समस्याओं पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपकी संतान वास्तविक रूप से किसी समस्या में फंस सकती है। सामाजिक स्थितियां आपकी बेहतर रहने वाली हैं, उसमें बहुत समस्याएं नहीं है, बस आर्थिक और संतान दो पहलू आज के दिन आपके लिए नुकसान का कारण बन सकते हैं। अगली राशि कुंभ के विषय में चर्चा कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों को आज के दिन आर्थिक तौर पर जीवन में कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और साथ ही शारीरिक समस्याएं भी आपका पीछा आज के दिन नहीं छोड़ने वाली हैं और इन दोनों ही समस्याओं के कारण आपके मन में शोक की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, मन उदास रह सकता है। तो थोड़ा सा अपने निर्णय जो है बहुत सोच विचार कर करिए। अगली राशि हमारी जो है अंतिम राशि मीन, उसके विषय में चर्चा कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों का आज के दिन का भाग्य बहुत अच्छा है। आपका भाग्य आपकी सहायता करेगा और आपके काम बन जाएंगे, पर आपके काम बन जाएंगे उसके बाद में उन उस बने हुए काम से आप कितना लाभ ले पाते हैं वो आपके पुरुषार्थ पर निर्भर करेगा, क्योंकि आज के दिन आपको व्यर्थ का परिश्रम करना पड़ सकता है, ऐसा परिश्रम जिससे आपको कोई लाभ ना हो। संतान और जीवन साथी के साथ भी आज के दिन कुछ स्थितियां गड़बड़ हैं, आर्थिक भी दिन आपके पक्ष में जाता हुआ नहीं दिखता है। बस सिर्फ आपका भाग्य है जो इन समस्याओं से आपको बचाएगा। यह था हमारा आज का राशिफल। आइए अब जान लेते हैं आज का महा उपाय। तो आज के दिन महा उपाय के तौर पर आपकी राशि के जातकों को चाहिए कि भगवान भोलेनाथ के सन्मुख जाएं और उन्हें जाकर ग्यारह बिल्वपत्र ओम नमः शिवाय कहकर समर्पित कीजिए। त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम चात्रिधायुधम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। भगवान शिव को एक बिल्वपत्र अर्पण करने से तीन जन्मों के पाप समाप्त हो जाते हैं और मैं तो आपसे ग्यारह बिल्वपत्र अर्पण करने के लिए कह रहा हूं। निश्चित तौर पर भोलेनाथ आपकी सभी समस्याओं का समाधान दे देंगे। तो यह था हमारा आज का कार्यक्रम। अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल पुनः इसी समय मुलाकात होगी। राधे राधे।